नमस्कार छात्रों, अतीत में दबे पाँव वितान से भाग चार लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ। छात्रों, आशा है कि आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे और अपना विशेष ध्यान रख रहे होंगे। साथ में ही आपने जो, आपकी जो त्रैमासिक परीक्षा संपन्न हुई है, उसमें भी आपने बहुत अच्छा किया होगा। छात्रों, आज भाग चार लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ। भाग तीन तक हम पढ़ चुके थे, मैंने आपको यहाँ तक समझा दिया था कि लेखक ने जब हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दो महान शहरों की यात्रा की तो उन्हें कैसा महसूस हुआ, उन्होंने क्या क्या वहाँ महसूस किया। सब कुछ खंडर था, फिर भी लेखक ने महसूस किया कि मानो ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ के लोग अभी कहीं गए होंगे और शाम को फिर से घर लौटेंगे, परंतु ये वास्तविक इसमें कुछ भी नहीं है। लेखक महसूस करते हैं, लेखक ये महसूस करते हैं कि वास्तव में ये सभ्यता आज जीवित होती तो हम कितने आगे आगे होते, देश में हम विकसित देशों में गिने जाते, और वही बात लेखक हमें बता रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं। लेखक ने कहा है कि यहाँ पे खूबसूरती हरदम एक गमी व्याप्त है, क्योंकि लेखक कह रहे हैं कि सब कुछ खंडर सा हो गया है, गांव में घर है पर लोग नहीं। कोई डेढ़ सौ साल पहले राजा से तकरार पर स्वाभिमानी गांव का हर बाशिंदा रातों रात अपना घर छोड़कर चला गया था। दरवाजे असबाब पीछे लोग उठा ले गए हैं, घर खंडर हो गए हैं। लेखक कह रहे हैं कि मैं जो देख रहा हूँ वर्तमान पाकिस्तान में जो ये सभ्यता, सिंधु सभ्यता के जो दो महान शहरों की जो मैं यात्रा कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर डेढ़ सौ साल पहले राजा से कुछ टकरार हुई होगी और ये सारे गांव छोड़कर लोग चले गए होंगे। और अब क्या है, लोग जो यहाँ तक कि ये इन खंडरों के खिड़की दरवाजे भी लोग ले गए होंगे। घर खंडर हो गए हैं, पहले ढहे नहीं, घरों की दीवारों में प्रवेश और खिड़कियाँ ऐसी हैं जैसी कल की बात हो। लोग निकल गए हैं पर वक्त रह गया है। खंडरों ने उसे थाम लिया है जैसे सुबह लोग घरों से निकलते हों और शायद ढले लौट आने वाले हों। लेखक कह रहे हैं मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि लोग अभी सुबह ही कुछ काम से गए हों और शाम को घर लौटेंगे। लेखक कह रहे हैं परंतु मैं इस यात्रा में राजस्थान को नहीं भूल सकता, क्योंकि ये जो सभ्यता है ये भी थार डेजर्ट में है, थार जो रेगिस्तान है। राजस्थान ही नहीं, गुजरात, पंजाब और हरियाणा में भी कुएं, कुंड और गली कूचे, कच्ची पक्की ईंटों के कई घर आज भी हमें वैसे ही मिलते हैं जैसे हज़ार साल पहले थे। अब छात्रों, जैसे कि अगर हम अपने उत्तराखंड की बात करें तो अगर हम पहाड़ों में जाएं तो बहुत साल पुराने जैसे हमारे पूर्वज वहाँ रहते होंगे, वो घर आज भी हमें वैसे ही दिखाई देंगे। तो वही बात लेखक भी कह रहे हैं कि आज भी हमारे देश में ऐसे घर हैं जैसे कि मुझे सिंधु सभ्यता में खंडर देखने को मिल रहे हैं।
आगे कह रहे हैं, जॉन मार्शल ने मोहनजोदड़ो पर तीन खंडों में एक विशद प्रबंध छपवाया। उसमें खुदाई मिली, ठोस पहाड़ियाँ वाली मिट्टी, गाड़ी चित्र और बैलगाड़ी के का भी चित्र प्रकाशित हुआ। यहाँ तक कि टायर की बात करूँ तो मैं बैलगाड़ी के पहिए भी वहाँ पर देखने को मिले। आगे लेखक कह रहे हैं कि पहले ज़माने में क्या होता था, बैलगाड़ियों का प्रयोग दुल्हन को ले जाने के लिए, जब दुल्हन पहली बार अपने ससुराल जाती थी तो किस तरह से इन्हीं बैलगाड़ी में जाते थे। और लेखक कह रहे हैं कि यहाँ तक कि हमारे गाँव में भी ये प्रथा थी, परंतु अब दिन प्रतिदिन जब समय बदल गया है तो वाहनों में भी परिवर्तन आ गया है। हर दिन एक नया आविष्कार हो रहा है, एक नया इन्वेंशन हो रहा है। तो आपकी सुविधाएँ कैसी है, आपकी दुल्हनें कैसे जाते हैं, ये आपको सभी को पता है। तो लेखक कह रहे हैं कि इस तरह से समय बदल बदल गया है। हमारे मेज़बान ने ध्यान दिलाया। मेज़बान मीन्स जब जहाँ लेखक गए थे, जो लेखक को घुमा रहे थे वहाँ पे इंडस वैली में, लेखक ने कहा कि मोहनजोदड़ो का एक अजायब घर है। अजायब घर मीन्स म्यूज़ियम। अभी देखना बाकी है। लेखक ने कहा कि हम वहाँ गए और हमने उस खंडर के बहुत सारे भाग उस इन अजायब घर मीन्स म्यूज़ियम में देखा। जैसे कस्बाई स्कूल की इमारत हो, ऐसा ही वो अजायब घर था। सामान भी ज़्यादा नहीं थे। कुछ चीज़ें जैसे कराची, लाहौर, दिल्ली और लंदन के म्यूज़ियम में चले गए हैं। इसलिए लेखक ने कहा कि जो इंडस वैली से जितनी भी चीज़ें मिली वो सब इन म्यूज़ियम में डिस्ट्रीब्यूट कर दी गए, परंतु थोड़ी बहुत चीज़ें हैं जो कि यहाँ के अजायब घर में हैं और वो सिंधु सभ्यता की झलक देखने के लिए काफ़ी था। जैसे कि काला पड़ गया गेहूँ, तांबे के और कांसे के बर्तन, मोहरें, वाद, चाक पर बने विशाल चाक पर बने विशाल मृदभांड, उन पर काले भूरे चित्र, चौड़ों चौपड़ की गोटियाँ, दिए, मापतौल के पत्थर, ये सब उस अजायब घर में देखने को मिलते हैं। अब सोचो उस समय मापतोल के पत्थर भी मिलते हैं, मतलब उन लोगों को कितना नॉलेज था। आगे बैलगाड़ी के खिलौने, दो पाटन वाली चक्की, कंघी, मिट्टी के कंगन, रंग बिरंगे पत्थरों और मनके वाले हार, पत्थर के औजार सब मिलते हैं। अजायब घर में तैनात अली नवाज ने बताता है कि कुछ सोने के गहने भी थे जो लोगों ने क्या कर दिए थे, चोरी कर दिए थे। अब आगे लेखक कह रहे हैं एक खास बात यहाँ आ, कोई भी महसूस करेगा, अजायब घर में प्रदर्शित चीज़ों चीज़ों में औजार हैं पर हथियार नहीं हैं। मोहनजोदड़ो क्या हड़प्पा से लेकर हरियाणा तक समूचे सिंधु में हथियार उस तरह कहीं नहीं मिलते हैं जैसे किसी राजतंत्र में हो। राजतंत्र मीन्स जहाँ पर राजा का तंत्र हो और राजा के तंत्र में हथियार मिलते हैं, जो आत्मसुरक्षा के लिए हथियारों का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि युद्ध, कहीं किसी देश ने युद्ध कर लिया तो उसमें हथियारों की आवश्यकता होती है, परंतु इंडस वैली में हथियार नहीं मिले हैं।
आगे लेखक कह रहे हैं कि इस, इसको लेकर विद्वान सिंधु सभ्यता के शासन में सामाजिक प्रबंध के तौर तरीकों को समझने की कोशिश करी। वहाँ अनुशासन ज़रूर था, पर ताकत के बल पर नहीं। लेखक कह रहे वहाँ वहाँ पर अनुशासन था, डिसिप्लिन पूरी तरह से देखा गया है, परंतु वहाँ पर ताकत का प्रयोग नहीं किया गया है। कोई सैन्य सत्ता नहीं थी, मगर अनुशासन ज़रूर था। नगर नियोजन, वास्तुकला, मुहर, ठप्पे, पानी, साफ़ सफ़ाई, सामाजिक व्यवस्थाएँ बिल्कुल परिपूर्ण था। दूसरी बात, जो सांस्कृतिक धरातल पर सिंधु सभ्यता को दूसरी सभ्यताओं से अलग खड़ा कर देता है, वो प्रभुता या दिखावे का तेवर यहाँ पर नहीं है। अर्थात यहाँ पर बिल्कुल भी दिखावा नहीं था। और और अगर हम मिस्र की सभ्यता देखें, मेसोपोटामिया की सभ्यता देखें, तो नील नदी की जो सभ्यता देखें तो वहाँ पर हमें दिखावे की सभ्यता मिलती है, परंतु यहाँ पर दिखावे की सभ्यता नहीं थी। अर्थात इन पूरी चीज़ों से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि ये एक सामाजिक सभ्यता थी, न कि यहाँ पर राजतंत्र नहीं था। यहाँ पर क्या थे, एक इस तरह से यहाँ पर समाज जो पोषित मैं कहूँ वो था, न कि राजपोषित ये सभ्यता थी। दूसरी जगहों में राजतंत्र या धर्मतंत्र की ताकत का प्रदर्शन करने वाला महल, उपा, उपासना स्थल, मूर्तियाँ और पिरामिड आदि मिलते हैं। हड़प्पा संस्कृति में न भव्य राजप्रसाद मिले हैं। लेखक कह रहे हैं कि मैंने और जगह देखा है, बहुत कुछ वहाँ पर पिरामिड मिले, मंदिर मिले हैं, परंतु मुझे यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं मिला। न राजाएँ, महंतों की समाधियाँ, यहाँ की मूर्ति शिल्प छोटे हैं और औजार भी हैं। मोहनजोदड़ो ने नरेश के सिर पर जो मुकुट है, शायद उसे छोटे सिर पेंच की कल्पना ही नहीं की जा सकती। और तो और उन लोगों की नावें बनावट मिस्र की नावों जैसी ही होती भी जा सकती हैं। और आगे क्या कह रहे हैं लोग, आकार में छोटी रही हैं। आज के मुहावरे में कह सकते हैं कि लो प्रोफ़ाइल सभ्यता थी, लघुता में भी महत्वता अनुभव कराने वाली संस्कृति। आगे कह रहे हैं मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर ही नहीं था, उसमें साधनों और व्यवस्थाओं को देखते हुए सबसे समृद्ध भी माना गया है। फिर भी इसकी संबंधता की बात कम हुई हुई है, तो शायद इसी से भव्यता का आडंबर नहीं है। लेखक कह रहे हैं कि इसमें भव्यता का आडंबर नहीं है, कोई दिखावा नहीं है, इतना कुछ है, ग्रिड प्लान है, नगर नियोजन इतनी व्यवस्था, वास्तुकला यहाँ पर मिलता है, मापतोल जैसी सारी चीज़ें यहाँ पर मिलते हैं, परंतु इसकी चर्चा इतनी नहीं है, इसलिए इसमें आडंबर नहीं है। दूसरी वजह यह भी हो सकती है कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा पिछली सदी में ही उद्घाटित हो सके हैं, उसका अनबूझ लिपि अभी तक सारे रहस्य अपने छिपाए हुए है। अब छात्रों, मैं आपको एक बात बताऊँ कि यहाँ पर जो लिपि है, लिपि मीन्स जो लेख उन्होंने लिखा है, लिपि हम किसे बोलते हैं?
जो अक्षर हम देखते हैं, जो इस लिपि को जैसे स्क्रिप्ट हम इंग्लिश में बोलते हैं, जो भी अक्षर हम लिखते हैं उसको हम लिपि कहते हैं। और जो अक्षर यहाँ पर लिखे गए हैं वो पहचान में नहीं आते, अभी भी विद्वान उससे फेल हो चुके हैं, उनको ये समझ में नहीं आता, इसलिए वो पढ़ नहीं पाए अभी तक। ये भी एक बहुत बड़ा रहस्य है कि इस सभ्यता को, इसीलिए सभ्यता को अभी इतना जान पाना संभव नहीं हुआ है। सिंधु घाटी के लोगों में कला या सुरुचि का महत्व ज़्यादा था। वास्तुकला या नगर नियोजन ही नहीं, धातु और पत्थर की मूर्तियाँ, मृदभांड और उन पर चित्रित मनुष्य, वनस्पति और पशु पक्षियों की छवियाँ, सुनिर्मित मोहरें और बारीकी से उत्कीर्ण आकृतियाँ, खिलौने, केश विन्यास, आभूषण, सबसे ऊपर सुघड़ अक्षरों से लिपि रूप सिंधु सभ्यता को तकनीक सिद्ध से ज़्यादा कला सिद्ध जाहिर करती है। अर्थात ये सभ्यता तकनीक सिद्ध से ज़्यादा क्या थी, कला सिद्ध है। एक पुरातत्ववेत्ता के मुताबिक सिंधु सभ्यता की खूबी उसका सौंदर्य बोध है और राज पोषित या धर्म पोषित न होकर ये कौन सी थी, समाज पोषित सभ्यता थी। ये मैं आपको बता भी चुकी हूँ। समाज पोषित कैसे थी, क्योंकि कोई राजा का प्रमाण नहीं मिलता, कोई सेना का प्रमाण नहीं मिलता, कोई हथियार यहाँ पर नहीं मिलते। उसमें कला की भव्यता दिखाई देती है। अजायब घर में रखी सभी चीज़ें, कुछ सुइयाँ भी हैं। खुदाई में तांबे और कांसे की तो बहुत सारी सुइयाँ मिली हैं। मिली थी काशीनाथ दीक्षित को सोने की तीन सुइयाँ मिली, जिसमें एक दो इंच की थी और सुइयाँ समझा गया कि बारीकी से काशीदेकारी, काशीदेकारी मतलब कपड़े पर फूल या चित्रकारी, जो मतलब लाइक जो कढ़ाई करते हैं, काम में आती होंगी। याद करें नर्तकी के अलावा मोहनजोदड़ो के नाम से प्रसिद्ध। अब आगे कह रहे हैं कि अजायब घर में रखी चीज़ों में क्या मिली, सुइयाँ भी मिली। साथ में ही एक नर्तकी की बात लेखक कह रहे हैं कि नर्तकी के अलावा मोहनजोदड़ो के नाम से प्रसिद्ध दाढ़ी वाले नरेश की मूर्ति भी है। उनके बदन पर आकर्षण क्या है, अब आकर्षण गुलकारी वाला दुशाला भी है। आज छापे वाला कपड़ा अचरज सिंधु की खास पहचान बन गया है, पर कपड़ों पर छपाई का आविष्कार बहुत बाद में हुआ है। खुदाई में सुइयों के अलावा हाथी दांत और तांबे के सुए भी मिले हैं। जानकार मानते हैं कि इसे इनसे शायद क्या बनाए जाते होंगे? दरियाँ बनाई जाती थी। हालाँकि दरी का कोई नमूना यहाँ शाक्य हासिल नहीं हुआ। वह शायद कभी हासिल ना हो, क्योंकि मोहनजोदड़ो में अब खुदाई बंद कर दी गई है। सिंधु के पानी के रिसाव से क्षार और दलदल की समस्या पैदा हो गई है। मौजूदा खंडरों को बचा कर रखना ही अब अपने आप में क्या है, सबसे बड़ी चुनौती है। तो छात्रों, या ये थी सिंधु सभ्यता अतीत में दबे पाँव, लेखक की यात्रा, वृत्तांत का पूरा जो लेखक ने महसूस किया वो सब इस पाठ के रूप में लिखा। उन्होंने क्या क्या महसूस किया, क्या क्या देखा, वो सब बताया। अब ये सभ्यता समाप्त कैसे हुई, इस पर भी विवाद है। कुछ लेखक, कुछ पुरातत्वविद कहते हैं कि इस अचानक से पूरी सभ्यता पर आक्रमण हुआ और सब के सब क्या हुए, मारे गए। परंतु छात्रों, ऐसा कभी भी नहीं होता। किसी भी युद्ध में हर कोई पूर्ण तरह से कोई भी समाप्त नहीं हो जाता। अगर हम महाभारत का युद्ध लगाएँ तो ऐसा नहीं है कि उस समय में पूरे के पूरे जो एरिया था उसमें सबको ही मार दिया गया था। तो ये ये चीज़ भी प्रमाण सत्य नहीं होता। बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं कि सिंधु में एक अचानक से भयानक बाढ़ आई और पूरी की पूरी सभ्यता समाप्त हो गई। हो सकता है इसमें सच्चाई दिखती है कि हाँ, सिंधु सभ्यता बिल्कुल सिंधु नदी जो है बिल्कुल नज़दीक थी और उसमें बाढ़ आई तो पूरी की पूरी सभ्यता क्या हो गई, समाप्त हो गई। तो ये भी अभी तक पूरी तरह से जो पुरातत्वविद हैं इस पे अभी तक शोध कर ही रहे हैं कि वास्तव में हुआ क्या था। और सच्चाई तब अत्यधिक सामने आती है अगर ये लिपि पहचानी जाती है, ये लिपि पढ़ी जा सकती है। जिस लिपि में उन्होंने लिखा है वो विद्वान उसको समझ, विद्वान अभी तक नहीं समझ पाए, तो हमें कुछ ज़्यादा जानकारी मिलती। अब छात्रों प्रश्न देख, देख लेते हैं। प्रश्न अभ्यास में लिखा है सिंधु सभ्यता साधन संपन्न थी पर उसमें भव्यता का क्या नहीं था, आडंबर नहीं था। तो वास्तव में ये मैं पाठ के दौरान भी आपको समझा चुकी हूँ, क्योंकि उसमें भव्यता का आडंबर नहीं था। एक तो ये था कि वो लोग दिखावे पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते। दूसरी तरफ कि क्या है, वो इतना कुछ फैला हुआ है, उसमें सब कुछ था और वो उस काल में अत्यंत विकसित और संपन्न सभ्यता वो थी। आडंबर का अभाव क्यों मिलता है? क्योंकि आडंबर एक तो यहाँ पे आ, क्या है, कोई भी मंदिरों आदि में कोई दिखावा नहीं है, जबकि यहाँ पर क्या राज व्यवस्था भी थी और धर्म अनुष्ठान भी होते थे, लेकिन उनमें आडंबरों का परिपूर्ण अभाव है, मतलब दिखावा उसमें बिल्कुल नहीं था। और दिखावा होता भी अगर यहाँ पर कुछ लिपि वगैरह समझा जाता। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है पुरातत्व के किन चिन्हों के आधार पर आप कह सकते हैं कि सिंधु सभ्यता ताकत से शासित होने की अपेक्षा समझ से अनुशासित थी। वास्तव में पाठ के दौरान मैं आपको समझा ही चुकी हूँ, क्योंकि कोई भी हथियार यहाँ पर नहीं मिलते हैं, औजार मिलते हैं परंतु हथियार नहीं मिलते।
और ये सिंधु सभ्यता क्या थी? समाज से अनुशासित थी, सब तरह से अनुशासन तरीके से दिखाई देता है। सभी प्रभुता के प्रतीक नहीं पाए गए हैं। चित्रकारी में राजा अथवा बलशाली व्यक्ति की चाटुकारिता की पूजा करते हुए लोग नहीं दिखाए गए। यहाँ पर औज़ार तो मिलते हैं, परंतु हथियार नहीं मिलते। इसलिए क्या था, ये समाज पोषित थी। और पुरातत्व के चिन्ह तो आप सभी को पता है, यहाँ पर कितनी सारी चीज़ें ऐसे मिले हैं। चाहे वो बर्तन से लगा लो, पत्थरों से मिला लगा लो ज्वेलरीज यहाँ पर लगा लो, औज़ार लगा लो तो खिलौने लगा लो तो वो सब चीज़ें यहाँ पर दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सच है कि यहाँ के आँगन में टूटी फूटी सीढ़ियाँ आप, आपको कहीं नहीं ले जाते हुए आकाश की तरफ़ अधूरी रह गई, लेकिन उनमें अधूरों को पायदानों पर खड़े होकर अनुभव किया जा सकता है कि आप दुनिया की छत पर हैं। वहाँ आप इतिहास को नहीं, उसको झाँक पा रहे इस कथन के पीछे लेखक का क्या आशय है? लेखक कह रहे हैं कि वास्तव में ज़िंदगी की ये अनछुए पहलू हैं, वहाँ पर सिर्फ़ टूटे फूटे खंडर हैं, परंतु आपको वास्तव में वहाँ पर महसूस होता है कि ये आप वापस उस इतिहास में जा रहे हो जहाँ पर बहुत कुछ छिपा हुआ है, बहुत कुछ अनछुआ है जिसे आप महसूस कर रहे हो। और किस तरह से उसे आप अच्छे से गहराई से महसूस कर रहे हो, उस सभ्यता को महसूस कर रहे हो जो विकसित सभ्यता थी, अनुशासित सभ्यता थी, उसे अनुभव कर रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टूटे फूटे खंडर सभ्यता और संस्कृति के इतिहास के साथ साथ धड़कती ज़िंदगी के अनछुए समस्या समयों को भी दस्तावेज़ होते हैं, वास्तविक में होते हैं। हिस्टोरिकल चीज़ों का अपना एक महत्व है, ऐतिहासिक धरोहर है वो हमारी, और उन, उनमें वास्तव में उनको महसूस किया जाता है कि वास्तव में हमारे पूर्वजों ने कितनी मेहनत से वो चीज़ें बनाई होंगी और किस तरह से वो समाप्त हो गई हैं, होती जा रही हैं, और वास्तव में हमें उन चीज़ों को संजो कर रखना चाहिए। इस पाठ में ऐसे स्थान का वर्णन हुआ है जिसमें बहुत कम लोगों ने देखा होगा, परंतु इसमें आपके मन में उन नगरों की एक तस्वीर बनती होगी। किसी ऐसे स्थल में जिसको आपने नज़दीक से देखा हो, उसका वर्णन कीजिए। बहुत सारी चीज़ें हिस्टोरिकल प्लेसेस में आप गए होंगे तो उसका वर्णन आपको करना है। नदी, कुएँ, स्नानागार और बेजोड़ निकासी की व्यवस्था को देखते हुए लेख लेखक पाठकों से प्रश्न पूछता है कि क्या हम सिंधु सभ्यता को जल संस्कृति कह सकते हैं? आपका जवाब लेखक के पक्ष में है या विपक्ष में? तो छात्रों, ये क्वेश्चन आपके लिए है कि आप इंडस वैली को क्या कह सकते हैं। मेरे हिसाब से तो जल संस्कृति वास्तविक में होना चाहिए, क्योंकि मैं लेखक के साथ हूँ, क्योंकि इतनी अच्छी सात सौ कुएँ यहाँ पर मिलना, नदी का इतना नज़दीक होना, इस तरह से, और जल की निकासी भी इतनी अच्छे से होना, वास्तव में बहुत समझदार वो सभ्यता थी। तो मेरे हिसाब से जल संस्कृति उसे कहना जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिलता।
सिर्फ़ अवशेषों के आधार पर ही धारणा बनाई है कि इस लेख में मोहनजोदड़ो के बारे में जो धारणा व्यक्त की गई है, क्या आपके मन में इससे कोई भिन्न धारणा या भाव पैदा होते हैं? इन संभावनाओं पर कक्षा में चर्चा कीजिए। सो इन प्रश्नों को आपने मैं एज एन नोट्स आपको भेजूँगी। साथ में ही आपने अपने हिसाब से इन प्रश्नों को हल करना है और नोट्स को फिर नोटबुक में नोट करने हैं। और अच्छे से पाठ को समझ ही गए होंगे आप। अगर एक बार में समझ में नहीं आया तो दोबारा आप वीडियो को देखिए, अच्छे से पाठ को समझिए। इन पार्ट से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसके नोट्स भी मैं आपको दूँगी और वो भी आपने नोट करने हैं। धन्यवाद।